हेलो इंजीनियर्स, कैसे हैं आप सब? सात बज के सात मिनट हो चुके हैं और हम वापस आ गए हैं two latest and the best job openings for electrical and electronics engineers के साथ। बात करेंगे जॉब ओपनिंग्स के बारे में वीडियो में आगे बढ़ते हुए, बट उससे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं हमारे कमेंट्स की जो कि आपने हमारी पुरानी वीडियोज़ पे किए। तो यहाँ पे हमें अनुद्यान दत्ता का कॉमेंट आया कि I still did not get thirty days Unacademy subscription. तो अनुद्यान, बेसिकली अगर तो आपने हर स्टेप को फॉलो किया है जो हमने हमारी वीडियो में बताया है, तो आपके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप एक बार फिर से जाके एक बार चेक करें कि आपने हर स्टेप को सही से फॉलो किया है या नहीं किया है। उसके बाद भी अगर आपके पास सेम प्रॉब्लम आ रही है तो आप नीचे हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं, वहाँ पे आपको एक रिक्वेस्ट कॉल बैक का ऑप्शन दिखेगा टॉप राइट कॉर्नर में, वहाँ से हमारी टीम आपसे कनेक्ट कर लेगी और आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो हम सॉल्व कर देंगे। जो हमारा दूसरा कॉमेंट है वो आ रहा है अमन राज की तरफ से, जो कि कह रहे हैं कि सर प्लेसमेंट मेंबर्स से कोई रिप्लाई नहीं आता। तो अमन, मैं बेसिकली चाहता हूँ कि आप मेरे को स्पेसिफाई कर दें, आप थोड़ा डिटेल में बता दें कि क्या प्रॉब्लम है आपकी, बेसिकली प्लेसमेंट मेंबर्स ये कहाँ की बात कर रहे हैं आप, ताकि आप, आप क्या आप काम कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कि आप किस प्लेसमेंट मेंबर की बात करें, ताकि मैं इन डिटेल जान पाऊँ कि आपकी प्रॉब्लम क्या है और उसी हिसाब से हम इस आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढ सकते हैं। बात कर लेते हैं हमारी पहली जॉब ओपनिंग की, जो कि आ रही है निसान मोटर कॉर्पोरेशन से। लोकेशन हमारी चेन्नई की है। जॉब रोल हमारा ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी का है, उसके साथ साथ जूनियर इंजीनियर ट्रेनी की भी यहाँ पे पोजीशन है। अगर मैं बात करूँ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पे डिप्लोमा होल्डर्स और, अ, बीई होल्डर्स की hiring चल रही है इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में। एक्सपीरियंस यहाँ पे फ्रेशर्स की ही hiring चल रही है। अगर मैं बात करूँ जॉब डिस्क्रिप्शन की, तो यहाँ पे कंपनी ने मेंशन किया कि आप काम करेंगे in developing and implementing quality standards. साथ ही आपको developing and implementing of quality control systems में भी काम करना होगा, आपको मॉनिटर करने होंगे और एनालाइज करनी होगी क्वालिटी परफॉर्मेंस। इंस्पेक्ट करना होगा आपको टेस्टिंग मटेरियल्स को, इक्विपमेंट्स को, प्रोसेसेस को and products to ensure quality specifications are met. उसके साथ साथ कोलैबोरेट करना होगा आपको with operations managers to develop and implement controls and improvements. यहाँ पे आपको इंश्योर करनी होगी विद, uh, यहाँ पे आपको इंश्योर करना होगा कि जो वर्कफ्लोज है, प्रोसेसेस है और जो प्रोडक्ट्स है वो कंप्लाई करते हैं सेफ्टी रेगुलेशन के साथ। और एंड में यहाँ पे लिखा है कि आपको इन्वेस्टिगेट करना होगा, ट्रबल शूट करना होगा प्रोडक्ट और प्रोडक्शन इश्यूज। तो गाइस ये हमारी पहली जॉब ओपनिंग थी, ये हमारी पहली जॉब ओपनिंग की जॉब डिस्क्रिप्शन थी। बात करेंगे दूसरी जॉब ओपनिंग के बारे में, बट उससे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं अनअकैडमी के प्लेसमेंट प्रोटेक्शन कोर्स की। अभी वही कोर्स है जिसकी हेल्प से हमारे कई लर्नर्स आज की डेट में काम कर पा रहे हैं, प्लेस हो पा रहे हैं इन टॉप कंपनीज। और कैसे हो पाते हैं वो प्लेस, क्यों हो, हो पाते हैं वो प्लेस, क्योंकि बेसिकली जो हमारी प्लेसमेंट टीम है यहाँ पे वो उनको अरेंज करवा के देती है इंटरव्यूज विद टॉप कंपनीज जब तक उनकी प्लेसमेंट नहीं हो जाती। जी हाँ, आपने सही सुना। तो जब तक हमारी लर्नर्स की प्लेसमेंट नहीं होती है उनको मिलते रहते हैं interview calls with top companies. और यही एक मेन रीज़न है कि हमारे लर्नर्स आज की डेट में प्लेस हो पा रहे हैं टॉप कंपनीज में। अगर मान लीजिए for some reason despite all these efforts किसी लर्नर का फिर भी प्लेसमेंट नहीं होता है तो उसे मिलता है हंड्रेड परसेंट रिफंड, यानी कि full cash back on their entire course fee. तो अगर बात करूँ यहाँ पर रिस्क की, तो बहुत मिनिमम यहाँ पर रिस्क है, इसको आप चेकआउट कर सकते हैं। थोड़े से टर्म्स एंड कंडीशंस भी इन्वॉल्व है, आप उनको भी चेकआउट कर सकते हैं। बट अगर मैं यहाँ पे कोर्स की बात करूँ from the perspective of learning, तो भी ये कोर्स काफ़ी अच्छा है। क्यों? क्योंकि एक तो यहाँ पे जो पूरा का पूरा कोर्स है वो बनाया गया और आपको पढ़ाया जाएगा बाय इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स, तो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन बहुत हाई रहने वाला है। उसके अलावा three hundred plus hours of, uh, industry relevant content मिलता है आपको, ट्वेंटी प्लस लाइव प्रोजेक्ट्स मिलता है, ताकि आप समझ पाए कि इंडस्ट्री में काम कैसे होता है, आप इंडस्ट्री रेडी बन सके। उसके साथ साथ हर मॉड्यूल आपको सर्टिफिकेट्स मिलेंगे जिससे आप अपना पोर्टफोलियो बूस्ट कर सकते हैं, अपना सीवी एनहांस कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको नॉन एकेडमिक चीज़ों के बारे में भी पढ़ाया जाता है जो कि आपके करियर में इंपॉर्टेंट रहेंगी।
जैसे कि हमारे सॉफ्ट स्किल्स हो गए, कम्युनिकेशन हो गया, बॉडी लैंग्वेज हो गया, ये सब वो नॉन एकेडमिक चीज़ें हैं जो कि हम एकेडमिक्स में कवर नहीं करते बट हमारे करियर के लिए इंपॉर्टेंट रहती है और उन सब चीज़ों पर फोकस किया जाता है इसी Placement Protection Course में। तो ऑल इन ऑल ये एक कंप्लीट कोर्स है एक ऐसे इंजीनियर के लिए जो अपने करियर में ग्रोथ ढूंढ रहा है, जो अपने करियर में एनहांसमेंट ढूंढ रहा है। तो अगर आपको अपने लिए इंटरेस्टिंग लगा आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बात कर लेते हैं हमारी दूसरी जॉब ओपनिंग की जो कि आ रही है टाटा मोटर्स की तरफ से। अगर मैं बात करूँ जॉब रोल की तो यहाँ पे engineer charging system and energy management के डिपार्टमेंट में यहाँ पे इंजीनियर की hiring चल रही है। अगर मैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो bachelors and masters in electrical and power electronics engineering की यहाँ पर hiring चल रही है। थ्री टू फाइव ईयर्स का अगर आपके पास इंडस्ट्री एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ जॉब डिस्क्रिप्शन की तो यहाँ पे कंपनी ने बेसिकली मेंशन किया है कि किस किस चीज़ों की आपके पास नॉलेज होनी चाहिए to be an ideal candidate. तो यहाँ पर उन्होंने सबसे पहले लिखा कि knowledge of various charging protocols, knowledgeable about different types of charging systems, charging connections and charging modes. उसके साथ साथ अगर आपके पास एक्सपीरियंस है with charging data logging and troubleshooting, अगर आपके पास नॉलेज है of H V battery system, अगर आपके पास नॉलेज है of H V and L V connections for vehicle and battery pack, तो आप यहाँ पर एक काफ़ी डिजायरेबल कैंडिडेट बन सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे और नॉलेज की बात की है, knowledge of charging system integration with vehicle control unit and knowledge of C A N tools. और लास्टली यहाँ पे फंक्शनल सेफेट के बारे में अगर आपके पास नॉलेज है तो भी आप यहाँ पे एक आइडियल कैंडिडेट बन सकते हैं। तो गाइस यही थी हमारी दूसरी और आज की last job opening and job description for electrical and electronics engineers. तो गाइस अब बात कर लेते हैं कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं इन सारी जॉब ओपनिंग्स के लिए। बेसिकली एक एप्लीकेशन लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस लिंक पे आपने क्लिक करना है और आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे हमारी वेबसाइट पे। हमारी वेबसाइट पे आपको सारी की सारी जॉब ओपनिंग्स लिस्टेड मिल जाएंगी। साइड में ही अप्लाई नाउ का एक ग्रीन कलर का बटन दिख जाएगा, उस बटन का यूज़ करके आप सिंपली सभी जॉब पोस्टिंग्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। गाइस यही थी हमारी आज की वीडियो, यही थी हमारी आज की जॉब ओपनिंग्स। अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और मोर इंपॉर्टेंटली जॉब ओपनिंग्स के लिए अप्लाई करना मत भूलना। हमने अभी बात की है कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं और, और ऐसी वीडियोस के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि आप कभी किसी जॉब अपडेट को मिस आउट ना करें और उसकी नोटिफिकेशन हमेशा सबसे पहले आप ही के पास आए तो अभी जाए, अभी जाकर बेल आइकन को भी दबा दीजिए। मिलते हैं कल की वीडियोज़ में और एक्साइटिंग जॉब ओपनिंग्स के साथ। तब तक के लिए keep working hard, stay safe and let's crack it.